बिल्ली से सीखो रचनात्मक बनना, hindi motivation story. क्या आपने कभी बिल्ली को चूहे पकड़ते हुए देखा है? जब बिल्ली चूहे को अपने मुंह में पकड़ती है तो फिर चूहे को कोई नहीं बचा सकता। जब बिल्ली चूहे को अपने दांतों से पकड़ती है तो चूहे की उसी पल मौत हो जाती है। वही बिल्ली अपने छोटे छोटे बच्चों को एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए अपने मुंह से पकड़ती है। बिल्ली अपने दांतों से अपने बच्चे का गला पकड़ती है और एक जगह से दूसरी जगह ले जाती है। लेकिन आश्चर्य की बात यह है कि बिल्ली के बच्चों को एक खरोंच तक नहीं आती। बिल्ली के एक ही कार्य को करने के तरीके में कितना अंतर है, यही अंतर रचनात्मकता क्रिएटिविटी का आधार है। प्रत्येक सफल व्यक्ति में एक खूबी समान रूप से पाई जाती है और वह खूबी है रचनात्मकता। क्रिएटिविटी के बिना कोई भी सफल नहीं हो सकता। रचनात्मकता क्रिएटिविटी का अर्थ चित्रकार, कवि या लेखक बनने से नहीं बल्कि प्रत्येक कार्य को सच्चे दिल से करने से है। रचनात्मकता हर पल कुछ नया सीखने और प्रत्येक कार्य को उत्साह के साथ बेहतर तरीके से करने की आदत है। कार्य चाहे छोटा हो या बड़ा, रचनात्मकता उसमें नए रंग भर देती है। रचनात्मक व्यक्ति हर कार्य खुशियां ढूंढ ही लेता है और यही उसकी सच्ची सफलता होती है। You can win. रचनात्मक बनिए, काम करने के तरीकों में बदलाव लाइए, खुद पर विश्वास कीजिए, जीत आपकी ही होगी। यदि वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करें, फेसबुक को फॉलो करो। तो आज इतना ही, जय महाकाली।